हेलो एवरीवन, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। लेकिन तब आपके हाल क्या होंगे जब आपको पता चले कि एक सौ फुट का विशालकाय जीव साढ़े पाँच फुट की एक खूबसूरत महिला से प्यार करने लग जाए। सुनने में अजीब है, लेकिन आज की हमारी कहानी में कुछ इसी प्रकार की घटना देखने को मिलने वाली है। इस अनोखे प्यार के अंजाम कैसे होंगे? अगर आपके दिमाग में भी ऐसे सवालों का पिटारा जगह बना रहा है तो कुछ पॉपकॉर्न्स लीजिए और आराम से बैठिए और बने रहे वीडियो के अंत तक। तो कहानी की शुरुआत अंधेरी रात और एक बड़े से शिप के साथ होती है, जिसमें हम Fred Wilson को देखते हैं, जो कि तेल कंपनी पेट्रोक्स कॉर्पोरेशन के एग्जीक्यूटिव ऑफिसर थे। फ्रेड आज अपनी टीम के साथ एक अनजान खुफिया और रहस्यमयी आइलैंड पर जाने वाले थे, क्योंकि उनका मानना था कि इस आइलैंड पर तेल के भंडार मिल सकते हैं। फ्रेड रवानगी लेता इससे पहले हम जैक प्रेस्कोट को देखते हैं, जो पेशे से एक पैलियोन्टोलॉजिस्ट यानी जीवाश्म वैज्ञानिक है। जैक छिपकर आता है और कर्मचारी को रिश्वत देकर जहाज में चढ़ जाता है। दूसरी तरफ बैरोमीटर चेक करके कैप्टन रोज फ्रेड को बताते हैं कि हमें समुद्री तूफान से बचना है, तो जहाज़ को अगले अड़तालीस घंटों तक डॉक पर ही ठहरना चाहिए। लेकिन फ्रेड कैप्टन रोज की बात नहीं सुनता और कहता है कि हमें अपनी कॉम्पिटिटर से पहले उस आइलैंड पर पहुंचना है, सो हम अड़तालीस घंटे तक नहीं रुक सकते। फ्रेड के कहने पर जहाज़ को रवाना कर दिया जाता है। शिप पोर्ट से रवाना होते ही हमें फ्रेड जियोलॉजिस्ट रॉय बैगले के साथ नजर आता है। दोनों स्मोकिंग और ड्रिंक का मजा ले रहे थे। दो दिन का सफर तय करने के बाद शिप के सामने एक भयंकर तूफान आता है। समुद्र में उठ रही तेज लहरें शिप के भी ऊपर जा रही थी। ये वही तूफान था जिसके बारे में रॉस ने पहले ही वार्न किया था। खैर, यहाँ रॉस और फ्रेड डिनर कर रहे होते हैं कि तभी कैप्टन का साथी उन्हें फ़ोन करके बताता है कि एक भयंकर तूफान हमारे रास्ते में है। इस पर कैप्टन फ्रेड से कहता है कि हमें वापस घूम जाना चाहिए, आगे जाना काफ़ी खतरनाक हो सकता है। लेकिन फ्रेड अपनी जिद पर अड़ा रहा और कहने लगा कि हम इसी रास्ते पर चलने वाले हैं। कहानी आगे बढ़ती है और मीटिंग रूम में एक मीटिंग शुरू होती है, जहां फ्रेड अपने साथियों को उस आइलैंड के बारे में समझा रहे थे। बीच में कुछ पिक्चर्स एक्सप्लेन करने के लिए फ्रेड ने रॉय को आगे बुलाया, जिसने धुएं के पीछे छिपे उस आइलैंड की जानकारी देना शुरू किया। रॉय ने बताया कि ये धुआं आइलैंड पर तेल होने के भंडार की बात होने को दर्शाता है। अपने पक्ष की बात सुनकर फ्रेड खुश होता है। पीछे भीड़ में मौजूद जैक नाम का ये शख्स उनकी सारी बातें नोट करता है और अचानक बीच में बोल पड़ता है। जैक कहता है कि ये धुआं या फोग जानवरों की सांस लेने की वजह से भी हो सकता है। जैक की बात सुनकर सब उसकी तरफ देखने लगते हैं। जैक सेंटर में आता है और बताता है कि काफ़ी टाइम पहले कुछ जियोलॉजिस्ट ने इस आइलैंड पर पैर रखा था और वहाँ किसी जानवर की बहुत तेज़ दहाड़ सुनी थी। जैक बोल ही रहा था कि तभी फ्रेड उसे रोक देता है और उसे एक कमरे में ले जाता है। फ्रेड अब जैक को किसी कॉम्पिटिटर ऑयल कंपनी का जासूस बताने लगता है, लेकिन जैक अपनी आईडी दिखाता है और बताता है कि वो जीवाश्म वैज्ञानिक है। फ्रेड जैक की बात पर विश्वास नहीं करता और उसे जासूस मानकर एक कमरे में बंद और भूखा प्यासा मरने के लिए छोड़ देता है। फ्रेड के दो आदमी जैक को ले जा ही रहे थे कि तभी जैक को समुद्र में कुछ तैरता हुआ नजर आया। ये देख जैक ने इन दोनों को झटकाया और दूरबीन से वहां देखने को कहा। दूरबीन से देखने के बाद उस शख्स ने कहा कि ये तो एक लाइफ बोट है। जब इस लाइफ बोट को पास में लाया गया तो इन्हें खूबसूरत से एक लड़की दिखी जो कि बेहोशी में थी। इधर नेवी ऑफिसर्स ने कंफर्मेशन दिया कि जैक कोई जासूस नहीं है, वो सच में एक जीवाश्म वैज्ञानिक है।
जिसके बाद फ्रेड उसे अपनी टीम में फोटोग्राफी के लिए रखता है। इधर इस लड़की को भी होश आ जाता है। ये बताती है कि मेरा नाम डॉन है, मैं एक आर्टिस्ट हूँ और मैं शूटिंग के लिए हांगकांग जा रही थी। उसी दौरान मैं अपने जहाज से बिछड़ गई। धीरे धीरे डॉन सबके साथ घुलने मिलने लगी, लेकिन जैक के साथ उसकी केमिस्ट्री कुछ ज़्यादा ही मजबूत हो रही थी। अब आखिरकार शिप उस धुएं के पास पहुंच ही जाता है। सब लोग धुएं के उस पार यानी आइलैंड पर जाने के लिए तैयार होते हैं। यहाँ डॉन भी इनके साथ आने की जिद करती हैं और जैक को मना भी लेती हैं। इसके बाद ये सब एक लाइफ बोट में बैठकर धुएं के उस पार पहुंचते हैं, जहां सच में एक बड़ा ही खूबसूरत आइलैंड था। जमीन पर पैर रखते ही डॉन ने जैक से फोटो खिंचवाना शुरू कर दिया और दौड़कर झरने के पास चली गई, लेकिन जैक ने उसे पकड़कर अलग भागने से मना कर दिया। कुछ देर आइलैंड एक्सप्लोर करने के बाद उन लोगों को एक बड़ी सी दीवार मिलती है जो काफ़ी अजीब और डरावनी थी। दीवार की हालत देखकर जैक कहता है कि ये आइलैंड खाली नहीं है, यहाँ कोई ना कोई ज़रूर रहता है। लेकिन फ्रेड एक बार फिर से उसकी बात को नकार देता है और कहता है कि ये कोई एंशिएंट दीवार है। जिसके बाद जैक कहता है कि चलो इससे पार चलते हैं। यहाँ नज़ारा बिल्कुल अलग था। यहाँ वास्तव में एक आदिवासी जनजाति रहती थी। आदिवासियों का एक ग्रुप एक महिला को पालकी में बिठाकर कहीं ले जा रहे थे। तभी वहाँ एंट्री होती है एक मास्क पहने आदमी की, जो इन लोगों को देख लेता है। वो फौरन इनके पास आता है और उन पर चिल्लाने लगता है। जैक ने जब उससे बात करने की कोशिश की तो उसने डॉन की तरफ कुछ इस तरह से इशारा किया कि मानो वो उसे मांग रहा हो। जब जैक ने डॉन को अपने पीछे छिपाकर उसका ऑफर ठुकराया तो मास्क मैन ने अपनी ट्राइब की छह खूबसूरत लड़कियों को बुलाया और डॉन के बदले उनका सौदा करने की बात कही। जैक ने जब ये ऑफर भी ठुकरा दिया तो ट्राइब के लोग भड़क जाते हैं और युद्ध के लिए आगे बढ़ते हैं, जिस पर सभी क्रू मेंबर्स और जैक भी हवाई फायर शुरू कर देता है और जैसे तैसे वापस शिप पर पहुंच जाते हैं। जहाज में मीटिंग रूम में जैक फ्रेड और उसके साथियों को समझाता है कि उनकी भाषा से जहां तक मुझे समझ आए ये लोग kong नाम की किसी जीव के लिए एक खूबसूरत लड़की तैयार कर रहे हैं। इस बार फ्रेड को जैक की बात पर यकीन हो जाता है। अब जैक डॉन को लेकर थोड़ी और खोज करने के लिए डॉन के साथ वापस आइलैंड पर जाने की तैयारी करता है, लेकिन जब वो बोट पर डॉन को अकेली छोड़कर सामान लेने जहाज पर गया तो पीछे से एक आदिवासियों का ग्रुप उसे उठाकर ले गया। जैक जब वापस पहुंचा तो उसने बोट पर आदिवासियों का नेकलेस देखा। जैक तुरंत समझ गया कि डॉन कहाँ है। दूसरी तरफ हम डॉन को देखते हैं जो अब आदिवासियों की ड्रेस में थी। और जैसे ही होश में आए तो ट्राइब के लोग नाचते गाते उसे अपने गांव के बाहर ले जाने लगे। आदिवासियों ने डॉन को दीवार से बाहर रस्सियों से बांधा और दरवाज़ा बंद कर नाचते गाते हुए वापस आने लगे। और फिर एंट्री होती है विशालकाय एप यानी king kong की, जिसे देखकर डॉन बहुत घबराती है। तभी king kong उसे अपने हाथों में उठाता है और घुर्राते हुए जंगल में ले जाता है। क्लाइमैक्स के दौरान आपको डिस्टर्ब करना अच्छा तो नहीं है, लेकिन वीडियो अगर पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना। हाँ तो kong डॉन को जंगल में ले गया। वहीं पीछे जैक तथा कुछ अन्य लोग डॉन को ढूंढते हुए आदिवासियों के गांव पहुंचते हैं। जैक की टीम ने हवाई फायर कर आदिवासियों को जंगल से भगाया और जगह खाली करवाई। जब उन्होंने दरवाजे को वापस खोला तो उन्हें वहां कोई नहीं मिला सिवाय king kong के फुटप्रिंट के। अब कुछ लोग जैक के साथ तो कुछ लोग फ्रेड के साथ बीच पर तेल के तलाश में हैं।
इधर डॉन मौका मिलते ही भागने की कोशिश करती है, लेकिन किंग kong उसे कहीं जाने नहीं देता और उसे दोस्ती करने की कोशिश करता है। कुछ देर बात करने के बाद किंग kong उसे भागने का मौका देता है, लेकिन भागते समय जब डॉन कीचड़ में गिर जाती है तो kong उसे बड़े ही प्यार से उठाकर झरने के नीचे ले गया और नहलाने लगा। दूसरी तरफ फ्रेड को पता चलता है कि आइलैंड पर मौजूद ऑयल उनके किसी काम का नहीं है, इसलिए फ्रेड के दिमाग में उस एप यानी किंग kong को फंसाकर पैसा कमाने का आइडिया आता है। सीन शिफ्ट होता है और हम जैक और उसकी टीम को देखते हैं, जो एक बड़े लेकिन ना चलने लायक पुल से पहाड़ों की दूसरी तरफ जाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन तभी वहां kong आ जाता है और पुल को घुमा देता है, जिससे सब मारे जाते हैं। अब सिर्फ जैक और बोआन ही जिंदा बचे थे। बोआन फ्रेड के पास जाता है और उसे बताता है कि हमारे टीम के सभी मेंबर्स मारे गए हैं। इधर किंग kong डॉन को हाथों में लिए उसकी तारीफ कर रहा था कि तभी वहां जैक पहुंच जाता है। दूसरी तरफ एक बड़ा सा सांप डॉन पर हमला करने की कोशिश करता है, लेकिन kong उसे जमकर धोता है। इसी बीच मौका पाकर डॉन भागते हुए जैक के पास चली जाती है। kong जब जैक की बाहों में डॉन को देखता है तो उसे बहुत गुस्सा आता है, लेकिन जैसे तैसे ये दोनों वहां से भाग जाते हैं। बाहर kong के लिए फ्रेड और उसकी पूरी टीम ने जाल बिछा लिया था। उन्होंने एक बड़ा सा गड्ढा तैयार किया था, साथ ही क्लोरोफॉर्म जो कि kong को शांत करने वाला था। अब kong जैसे ही डॉन और जैक का पीछा करते हुए दरवाज़ा खोलकर बाहर आया, वैसे ही उस गड्ढे में गिर गया। इसके बाद फ्रेड ने उसे जहाज में एक बड़े से कमरे में कैद कर लिया और वहां से रवाना हो गए। अगली सुबह जब किंग kong की आंख खुली तो उसे एक जाली से हल्की सी रोशनी नजर आती है। तभी वहां कुछ लोग आए और जालियों में किंग के लिए खाना डालकर वहां से निकल गए। दूसरी तरफ फ्रेड आता है और डॉन को एक ऑफर देता है। फ्रेड कहता है कि तुम एक एक्ट्रेस हो, तुम्हें kong के साथ एक एक्ट करना होगा जिससे तुम एक जानी मानी एक्ट्रेस बन जाओगी। हालांकि जैक इस ऑफर के लिए मना कर देता है। जैक कहता है कि beauty and the beast not possible. उसी रात जैक और डॉन रोमांस कर रहे थे, जिसकी भनक kong को लग जाती है और वो पागल हो गया। डॉन फौरन kong की तरफ जाती है और उसे शांत करने की कोशिश करती है। kong डॉन की आवाज़ सुनकर पहचान जाता है और उसे पकड़ने के लिए उछलने लगता है। डॉन फौरन अंदर जाती है और kong को शांत करके वापस आ जाती है। दरअसल kong को डॉन से प्यार हो गया था। अब जहाज़ न्यूयॉर्क पहुंच चुका है, जहां पेट्रोक्स कॉरपोरेशन की तरफ से एक परेड होती है। अगले दिन डॉन एक्ट के लिए तैयार हो रही थी, तभी वहां जैक आता है और इस ऑफर के लिए उसे मना करने के लिए कहता है, लेकिन डॉन ने इस पर साफ मना कर दिया। एक्ट की सारी तैयारियां हो जाती हैं। डॉन को सुनहरी रस्सियों से बांध दिया जाता है और kong को दिखाया जाता है। ये नज़ारा देख कुछ जर्नलिस्ट डॉन का इंटरव्यू लेने के लिए भागते हैं, लेकिन ये देख kong को गुस्सा आ जाता है, इसलिए वो तोड़फोड़ करना शुरू कर देता है और चारों तरफ भगदड़ मच जाती है। तभी जैक वहां आता है और डॉन को लेकर भागने लगता है। इधर kong अपने भारी भरकम पैरों से कई लोगों को कुचल चुका था, जिनमें फ्रेड भी शामिल था। जैक और डॉन एक ट्रेन में चढ़ जाते हैं, लेकिन दुर्भाग्य से kong ने उन्हें देख लिया और वो पटरियों को तोड़कर पूरी ट्रेन को ही उठा लेता है। हालांकि इससे पहले ही जैक और डॉन ट्रेन से बाहर निकल चुके थे, लेकिन kong को यहाँ एक सेम ड्रेस में एक लड़की नजर आती है।
और वो उसे उठा लेता है, लेकिन जब उसे पता चलता है कि ये डॉन नहीं है तो वो उसे फेंक देता है। जैक और डॉन एक शांत सड़क पर पहुंचते हैं, जहां डॉन जैक से बार में चलने की बात कहती है। बार में जाने के बाद जैक को ट्विन टावर नजर आती है। जैक कहता है कि मैंने पहले भी ऐसा कुछ देखा है। बार में डॉन के साथ पैक मारते हुए जैक को याद आता है कि ट्विन टावर उस आइलैंड पर मौजूद दो पत्थरों की तरह है, यानी kong यहाँ जल्द ही पहुँचने वाला है। इसलिए उसने फ़ौरन मिलिट्री को फ़ोन किया और कहा कि अगर आप kong को सुरक्षित पकड़ लें तो मैं आपको उसका ठिकाना बताने के लिए तैयार हूँ। मिलिट्री जैक की बात मान जाती है। जैक आर्मी ऑफिसर से बात कर ही रहा था कि तभी kong वहाँ आता है और डॉन को उठाकर टावर पर चढ़ने लगता है। जैक डॉन को बचाने के लिए गया, लेकिन तभी मिलिट्री ने kong पर हमला शुरू कर दिया। वो उस पर आग से हमला कर रहे थे, लेकिन टावर के ऊपर पहुंचते ही kong पेट्रोल का टैंक उनकी तरफ फेंक देता है, जिससे बड़ी संख्या में मिलिट्री के जवान मारे जाते हैं। दूसरी तरफ सेना के हेलीकॉप्टर भी वहां पहुंच जाते हैं और kong पर फायरिंग करना शुरू कर देते हैं। kong पर गोलियां लगने से वो घायल हो गया, इसलिए उसने डॉन को जमीन पर रखा और उसे भाग जाने के लिए कहने लगा। kong का प्यार देख डॉन रोने लगी और kong को ना मारने के लिए चिल्लाती है, लेकिन आर्मी ऑफिसर्स ने उसकी एक न सुनी और kong को शूट करते गए। कुछ देर बाद kong ज़मीन पर गिर जाता है, जहां रिपोर्टर्स उसकी फ़ोटो लेने लगते हैं और कुछ देर में kong ने वहां दम तोड़ दिया। kong की मौत पर डॉन रोने लगी। दूसरी तरफ जैक भी दुखी होता है। तभी यहाँ बहुत सारे रिपोर्टर्स डॉन को घेर लेते हैं। जैक भीड़ में से उसे बुलाने की कोशिश करता है। डॉन भी जैक के पास जाने की कोशिश करती है, लेकिन रिपोर्टर्स उसे कहीं जाने नहीं देते। वहीं जैक सोचता है कि अब डॉन को उसकी मंजिल मिल चुकी है, अब वो फेमस हो चुकी हैं। ये लाइफ शायद मैं उसे कभी भी नहीं दे पाऊंगा जो kong उसे मरते मरते दे गया। तो दोस्तों ये थी आज की कहानी, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। साथ ही अगर आप इसके बारे में अधिक जानना चाहते हैं तो बता दें कि मूवी का नाम king kong था, जो उन्नीस सौ छिहत्तर के दौरान रिलीज हुई थी। फिल्म ने नौ पॉइंट छह करोड़ अमेरिकन डॉलर यानी कि लगभग सात सौ चालीस करोड़ भारतीय रुपए कमाई थी। वहीं फिल्म की I am D B rating की बात करें तो इसे दस में से पाँच पॉइंट नौ की रेटिंग मिली थी। अगर आप भी फिल्म को अपनी रेटिंग देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बेझिझक बता सकते हैं।